असम में 10th की मार्कशीट में नाम कैसे बदलें? अगर आप असम में रहते हैं और अगर आपके दसवीं के मार्कशीट में आपका या आपके माता पिता का नाम गलत हो गया है जिसको आप बदलना चाहते हैं तो आपका इस वीडियो में स्वागत है। हम आपको असम में दसवीं की मार्कशीट में नाम बदलने की जानकारी बताने वाले हैं। इसीलिए पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। असम में दसवीं की मार्कशीट में नाम बदलने के लिए आपको अपना गजट बनवाना होगा, जिसके लिए आपको इन तीन दस्तावेजों को बनवाना होगा। पहला एफिडेविट बनवाना। एफिडेविट बनवाने के लिए आपको अपने नाम बदलने की पूरी जानकारी इकट्ठी कर किसी वकील से संपर्क करना है। उसके बाद आपको समाचार पत्र में प्रकाशन भेजना होगा, जिसके लिए आपको अपने राज्य के भाषा के समाचार पत्र और दूसरा अंग्रेजी भाषा के समाचार पत्र में नाम बदलने की पूरी जानकारी लिखकर प्रकाशन भेज देना है। तीसरा दस्तावेज नाम बदलने का आवेदन पत्र बनवाना। नाम बदलने का आवेदन पत्र बनवाने के लिए आपको किसी वकील से संपर्क करना होगा और उनको नाम बदलने की सारी जानकारी देनी होगी। जब आपका एफिडेविट, प्रकाशन पत्र, आवेदन पत्र बन जाएगा, उसके बाद आपको इन्हीं तीनों दस्तावेजों को लेना है और गजट ऑफिस जो दिल्ली में स्थित है वहां ले जाकर जमा कर गजट के लिए अप्लाई कर देना है। फिर 30 से 40 दिन के अंदर आपका गजट गवर्नमेंट की वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा। फिर वहां से आप अपना गजट डाउनलोड कर सकते हैं। फिर आपको अपना गजट और दसवीं की मार्कशीट लेना है और आपने जिस बोर्ड से अपनी पढ़ाई की है वहां जाकर अपने दसवीं की मार्कशीट में नाम चेंज करवा लेना है। हमें उम्मीद है इस वीडियो में बताई गई जानकारी की मदद से आप असम में अपने दसवीं की मार्कशीट में नाम बदल पाएंगे। लेकिन इसके बाद भी अगर आपको कोई दिक्कत वाली बात लग रही है या फिर अगर आप चाहते हैं कि आपका गजट बनवाने में और आपके दसवीं के मार्कशीट में कानूनी तरीके से नाम बदलवाने में हम आपकी हेल्प करें तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं। धन्यवाद।